तो देखिए अब यहाँ पे वीडियो स्टॉप हो गया था, फिर से स्टार्ट कर रहे हैं। हम, हमने इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर देख लिया, अब हम लोग एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर देख रहे हैं। एक्सट्रिंसिक में भी दो टाइप होंगे, पी टाइप और एन टाइप। तो ये पी टाइप और एन टाइप किस बेसिस पे वो समझते हैं। पी टाइप ऐसा होगा, सपोज एग्जांपल में सिलिकॉन जो कि टेट्रावैलेंट है, इसमें अगर हमने एल्यूमिनियम मिला दिया जो ट्राईवैलेंट है, मतलब एक वैलेंसी में अगर कम वाला मिलाया तो वहाँ जो सेमीकंडक्टर बनेगा वो पी टाइप में आएगा। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि अब मान लीजिए आपने सिलिकॉन लिया, सिलिकॉन तो अपने सराउंडिंग से ऐसे चार, चार बॉन्ड बनाता, लेकिन इस बार क्या होगा, बगल में अगर एल्यूमिनियम है तो उसके साथ एक साइड में क्या होगा, एल्यूमिनियम के पास आउटर ऑर्बिटल में तीन इलेक्ट्रॉन है, तो उसने एक इधर दिया, एक इधर दिया, एक इधर दिया, सराउंडिंग में सिलिकॉन है ना। ये इम्प्योरिटी बहुत थोड़ा ही मिक्स करते हैं ना, जब हम इम्प्योरिटी मिक्स करते हैं तो ये एल्यूमिनियम के कुछ एटम सॉलिड में सिलिकॉन की जगह ले लेंगे। तो अब जैसे यहाँ सिलिकॉन हटा के एल्यूमिनियम आ गया, तो अब इसके आउटर में तीन है, तो वो तीन तरफ तो बॉन्ड बना लेगा ना, सिलिकॉन ने एक एक दिया, एक एक एल्यूमिनियम ने दिया, लेकिन चौथी तरफ इस यहाँ होल क्रिएट हो जाएगा। अब होल क्रिएट हो जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पे कंडक्शन के लिए कौन अवेलेबल होगा, ये होल अवेलेबल होगा। हालाँकि कुछ बॉन्ड ब्रेक होंगे तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स भी अवेलेबल होंगे, लेकिन जितने इलेक्ट्रॉन बनेंगे उतने होल्स भी बनेंगे। तो मेजॉरिटी में क्या आएगा, जितने एल्यूमिनियम ऐड करो उसी के प्रोपोर्शनल में होल्स बढ़ जाएँगे। तो यहाँ पे क्या होगा, जो नंबर ऑफ होल्स होंगे वो बहुत ज्यादा हो जाएँगे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से ना। तो अब होल्स पे हमें पता है हम क्या अज्यूम करते हैं, पॉजिटिव चार्ज। तो यहाँ पे हम मानेंगे कि पॉजिटिव चार्ज का जो कंडक्शन में पॉजिटिव चार्ज वाले पार्टिकल है वो ज्यादा हो गए हैं, तो वो ज्यादा हो गए तो इसलिए हम इसको बोल रहे हैं पी टाइप, पॉजिटिव से रिलेट करके ना। और पी टाइप सेमीकंडक्टर को हम ऐसे दिखाएँगे, उसमें हम होल्स को ज्यादा दिखाएँगे, इलेक्ट्रॉन्स को कम दिखाएँगे ना। कुछ बॉन्ड ब्रेक होंगे तो उसके वजह से भी कुछ इलेक्ट्रॉन बाहर आए होंगे, कुछ होल्स क्रिएट हुए होंगे, और कुछ एल्यूमिनियम के आने की वजह से होल्स क्रिएट हुए हैं। तो होल्स मेजॉरिटी में होंगे और इलेक्ट्रॉन्स ऐसे माइनॉरिटी में होंगे ना, होल्स यहाँ पे मेजॉरिटी में होंगे ना। तो मतलब जब कम वैलेंसी वाला बन मिलाएँगे तो क्या होगा, एक होल क्रिएट हो जाएगा। होल मतलब एक तरह से पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो इसलिए पी टाइप। सेम वे में एन टाइप होगा। एन टाइप में क्या हो जाएगा, अगर आपने सिलिकॉन में फास्फोरस मिला दिया, फास्फोरस पेंटावैलेंट है, पाँच इलेक्ट्रॉन है, तो जब उसको मिलाओगे और वो सिलिकॉन के कोई एटम को रिप्लेस करेगा, तो अब चार इलेक्ट्रॉन तो चारों तरफ वो शेयर कर लेगा, लेकिन ये पेंटावैलेंट है ना, इसके आउटर ऑर्बिटल में पाँच इलेक्ट्रॉन थे, तो एक इलेक्ट्रॉन अब भी अवेलेबल होगा, तो वो रूम टेम्परेचर पे इतनी एनर्जी पा जाता है कि कंडक्शन बैंड में चला जाता है और कंडक्शन के लिए अवेलेबल हो गया। तो अब जितने फास्फोरस आ रहे हैं वो क्या दे रहे हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं ना, इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं तो फिर क्या हो जाएगा, यहाँ पे निगेटिव चार्ज एक्सेस में हो जाएगा हो, होल्स के कंपेरेबल में ना। तो यहाँ पे नंबर ऑफ होल्स इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो ज्यादा होंगे नंबर ऑफ होल्स थे। कुछ होल्स और इलेक्ट्रॉन तो रहेंगे नहीं, होल्स इसमें भी होंगे क्योंकि कुछ बॉन्ड तो ब्रेक होंगे ही हर जगह रूम टेम्परेचर पे, लेकिन इलेक्ट्रॉन इस बार ज्यादा होंगे, तो इसलिए ये एन टाइप है। और एक चीज ध्यान रखना, चाहे पी टाइप सेमीकंडक्टर हो या एन टाइप सेमीकंडक्टर हो, वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है ना, उसमें कोई भी नेट चार्ज नहीं है, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन इसने एक्स्ट्रा दिया, बट न्यूक्लियस में उतना प्रोटॉन तो है ना फास्फोरस में, आपने कोई नेट चार्ज सॉलिड को नहीं दिया है ना, तो चाहे पी टाइप हो या एन टाइप, दोनों ही इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होंगे। एक्सट्रिंसिक तो होता ही था इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, लेकिन पी टाइप और एन टाइप भी इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होंगे। कई बार हमें लगता है पी टाइप मतलब पॉजिटिव ज़्यादा, ऐसा नहीं है ना, जितने होल्स बने उतने इलेक्ट्रॉन भी हैं वहां पर ना, आपने कुछ भी नेट चार्ज नहीं दिया है, जितने भी आपने, जितने भी जैसे एन टाइप में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स मिले उतने न्यूक्लियस में वहां प्रोटॉन थे, तो नेट आपने कोई चार्ज ऐड नहीं किया है ना। एल्यूमिनियम ऐड किया या फास्फोरस ऐड किया तो वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल ऐड किया, तो कुछ भी वहां पे चार्ज नहीं आया है। अब नेक्स्ट पॉइंट हम समझ रहे हैं कंडक्टिविटी ऑफ सेमीकंडक्टर। और एक पॉइंट और यहाँ ध्यान रखना है कि जब हमने पी टाइप लिया या एन टाइप लिया, तो पी टाइप में तो हमें पता है कि number of electron greater than होगा, सॉरी होल्स ग्रेटर देन होगा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, और एन टाइप में Number of electron greater than होगा नंबर ऑफ होल्स। और मान लीजिए इम्प्योरिटी ऐड होने से पहले जब एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर था तो वहाँ पे चार्ज कैरियर डेंसिटी कुछ एन आई थी, मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ होल्स इक्वल थे और वो बराबर थे एन आई ना। ये किसकी बात हो रही है? इंट्रिंसिक की, इंट्रिंसिक की। फिर जब आपने एक्सट्रिंसिक लिया, मतलब इंट्रिंसिक में कुछ मिलाया, तो मिलाने के बाद क्या होगा? ये नंबर चेंज हो जाएगा, ये भी नंबर चेंज हो जाएगा। मान लीजिए आपने एन टाइप वाला सेमीकंडक्टर बढ़ाया तो वहाँ पे ये जो डेंसिटी होगी वो बढ़ जाएगी पहले से ना, पहले से, पहले एन ही था तो अब एन ही डैश हो जाएगी ना, ये बढ़ जाएगी। और नंबर ऑफ होल्स जो होंगे अब नए वाले वो पहले से कम हो जाएँगे, क्योंकि एक्सट्रिंसिक जब एन टाइप आप बना रहे हो, एन टाइप अगर आप बना रहे हो तो आप इलेक्ट्रॉन्स वाला ऐड कर रहे हो ना, फास्फोरस ऐड कर रहे हो, तो इलेक्ट्रॉन बढ़ गए। अब इलेक्ट्रॉन जब आते हैं तो वो कुछ इलेक्ट्रॉन जाके होल्स को फिल भी कर देते हैं ना, रैंडमली मूव करते हैं, कुछ होल से टकरा के होल को खत्म भी कर देते हैं, तो होल्स की डेंसिटी कम होती है और इलेक्ट्रॉन की बढ़ती है। लेकिन हमेशा ये देखा गया कि ये प्रोडक्ट कांस्टेंट रहेगा, नए होल्स की डेंसिटी और नए इलेक्ट्रॉन की और होल की डेंसिटी बराबर होगी। इनिशियल जो इलेक्ट्रॉन और होल की डेंसिटी थी वो तो शुरू में इनिशियल इक्वल थी, जिसको एन आई बोल सकते हैं। एक्सट्रिंसिक के टाइम पे जो चार्ज कैरियर डेंसिटी थी, वही एक्सट्रिंसिक के टाइम पे जो नंबर ऑफ होल्स और इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनके प्रोडक्ट की वैल्यू होगी ना। ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखना है, इस पे प्रॉब्लम आएँगे ना। अब नेक्स्ट हम लोग देखने जा रहे हैं कंडक्टिविटी ऑफ सेमीकंडक्टर। सपोज आपने एक कोई सेमीकंडक्टर लिया, वो हो सकता है पी टाइप हो, एन टाइप हो या इंट्रिंसिक हो, कैसा भी हो, और उसमें कुछ इलेक्ट्रॉन्स होंगे और कुछ होल्स होंगे। अगर आप यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करोगे तो क्या होगा? इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से इलेक्ट्रॉन सब इधर भागेंगे और होल्स सब इधर भागेंगे। होल्स को एक तरह से आप पॉजिटिव चार्ज एज्यूम करोगे, तो नेट करंट कितना फ्लो होगा? नेट करंट जो फ्लो होगा इलेक्ट्रॉन्स की वजह से फ्लो होगा। अगर इलेक्ट्रॉन इधर जा रहे हैं तो करंट इलेक्ट्रॉन की वजह से इधर फ्लो हो रहा होगा ना, और होल्स इधर जा रहे हैं तो होल्स की वजह से तो उधर ही होगा। होल्स तो पॉजिटिव चार्ज ले है, इलेक्ट्रॉन मतलब निगेटिव चार्ज, तो इलेक्ट्रॉन के अपोजिट करंट फ्लो हो रहा है, तो नेट करंट फ्लो होगा due to electron and due to holes, ये नेट करंट फ्लो होगी।
फिर देखो हमें ये पता है कि J equal to होता है सिग्मा ई। तो यहाँ पे कंडक्टिविटी अगर निकालनी है तो कंडक्टिविटी यहाँ पे किसके किसके वजह से आ रही है? इलेक्ट्रॉन की वजह से आ रही है और होल्स की वजह से आ रही है। तो दोनों की वजह से हम कंडक्टिविटी लिखेंगे ना। नेट कंडक्टिविटी दोनों की ऐड हो जाएगी ना, क्योंकि दोनों का करंट भी ऐड हो रहा है। और इनकी वैल्यू हम क्या डाल सकते हैं? सिग्मा की वैल्यू हमें देखो सिग्मा इक्वल टू हमें पता है हम लिख सकते हैं जे बाई ई। कोई भी जगह पे सिग्मा बराबर होगा जे बाई ई, और जे को क्या लिख सकते हैं? N E V D upon में ई। अब वी डी अपॉन में ई को हम बोलते हैं कोई भी चार्ज पार्टिकल की drift velocity upon electric field को उसकी मोबिलिटी बोलते हैं ना, मोबिलिटी। तो एन ई म्यू ना, जिस भी पार्टिकल की वजह से आपको मोबिलिटी कंडक्टिविटी निकालना है उसके लिए एन ई म्यू लगाएँगे। तो अगर हमें यहाँ पे निकालना है टोटल कंडक्टिविटी, तो इलेक्ट्रॉन के वजह से एन, इलेक्ट्रॉन का E into mobility of electron plus holes की वजह से निकालना है तो होल्स का डेंसिटी इंटू होल का चार्ज, चार्ज तो उसका भी वही सेम रहेगा प्लस ई। और यहाँ पे अब मैग्नीट्यूड नहीं डालना है ना, यहाँ बस मैग्नी सॉरी साइन नहीं डालना है ना, केवल मैग्नीट्यूड डालना है। डायरेक्शन हमने देख लिया ना, उस हिसाब से ऐड करना है यहाँ पर, तो बस अब मैग्नीट्यूड डाल के ऐड कर दो। तो ऐसे करके हम सेमीकंडक्टर की कंडक्टिविटी निकालते हैं, कंडक्टिविटी ड्यू टू इलेक्ट्रॉन और कंडक्टिविटी ड्यू टू होल निकाल के ऐड करते हैं ना। कंडक्टिविटी का फॉर्मूला यहाँ डिराइव कर लिया, वो यहाँ यूज कर दिया। मोबिलिटी का यूनिट क्या होगा, इसमें क्या है वी डी अपॉन ई, तो यूनिट क्या हो जाएगी मोबिलिटी की, वी डी मतलब मीटर पर सेकेंड और इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब वोल्ट पर मीटर ना, V by D, volt per metre. तो ये आ जाएगा मीटर स्क्वायर वोल्ट सेकेंड, ये मोबिलिटी की यूनिट हो गई। आगे मैं इस पे प्रॉब्लम प्रैक्टिस करा दूँगा ना, प्रॉब्लम में कुछ भी खास नहीं रहता, चार्ज कैरियर डेंसिटी दी रहेगी, मोबिलिटी दी रहेगी, आपको कंडक्टिविटी निकालनी होगी ना, नॉर्मल फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चन आएँगे। अब हम लोग नेक्स्ट देखने जा रहे हैं पीएन जंक्शन। पीएन जंक्शन मतलब अगर हम एक पी टाइप और एक एन टाइप सेमीकंडक्टर को ज्वाइन कर दें तो उनके जंक्शन पे क्या होगा। हमने एक पी टाइप सेमीकंडक्टर लिया और एक एन टाइप सेमीकंडक्टर लिया ना, ये मान लीजिए पी टाइप है, ये एन टाइप है। पी टाइप में क्या होंगे, होल्स ज्यादा होंगे, इलेक्ट्रॉन्स कम होंगे।
और एन टाइप में क्या होंगे? इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा होंगे और होल्स कम होंगे। अब देखिए, एक बार आपने ये समझ लिया कि भाई इसमें होल्स और इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन्स और होल होंगे, मेजॉरिटी में इधर इलेक्ट्रॉन है, इधर होल्स है। तो अब आगे क्या हो रहा है, रूम टेम्परेचर पे ये जो भी चार्ज कैरियर है इनके अंदर, ये रैंडमली इधर उधर मूव करते रहेंगे ना, रैंडमली इधर उधर मूव करते रहते हैं। तो उस प्रोसेस में क्या होगा, इधर होल्स ज्यादा है तो होल इधर से इधर डिफ्यूज होके आ जाएँगे, और इधर इलेक्ट्रॉन ज्यादा है ना, ज्यादा जो होंगे वही ज्यादा रैंडम मोशन में इधर जाएँगे ना, तो इलेक्ट्रॉन इधर डिफ्यूज होके आ जाएँगे। अगर होल इधर जाएगा तो इधर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज मिलेगा ना, और इलेक्ट्रॉन उधर गया तो इधर निगेटिव चार्ज मिलेगा। तो ये जो बाउंड्री है इसकी, इसके बाउंड्री पे चार्ज इंड्यूस होने लग जाता है ना। तो फिर यहाँ पे अब क्या आ जाएगा, ये इसकी पहले वाली बाउंड्री है, तो इसके बाउंड्री के पास में चार्ज आने लग जाता है ना। इलेक्ट्रॉन इस साइड आए हैं तो इधर एक्सेस में इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे ना। शुरू में तो ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल था, ये भी इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल था। इलेक्ट्रॉन इधर गए तो इधर निगेटिव चार्ज आया, होल्स इधर आए, होल्स इधर आने का मतलब इलेक्ट्रॉन उधर गए एक्चुअल में, तो होल्स इधर आए तो इधर पॉजिटिव चार्ज आया, तो यहाँ बाउंड्री पर पॉजिटिव चार्ज ऐसे इंड्यूस हो जाएगा। तो अब इसके वजह से क्या होगा, यहाँ पर इधर को एक इलेक्ट्रिक फील्ड आने लगेगी ना, एक इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगी। ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, इधर से जो होल्स आ रहे हैं, होल्स मतलब पॉजिटिव चार्ज, उसको रोकेगी, और इधर से जो इलेक्ट्रॉन इधर जाना चाहेंगे, इधर निगेटिव चार्ज है ना, वो रिपेल करेगा तो रोकने लग जाएगा है, तो रोकने लग जाएगा। तो शुरू में तो क्या हो रहा, अब यहाँ पे देखिए इनके डिफ्यूजन की वजह से होल्स इधर जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन इधर आ रहे हैं। होल्स अगर इधर जा रहे हैं तो आप बोलोगे इधर को होल्स की वजह से करंट फ्लो हुई, और इलेक्ट्रॉन इधर गए तो उसके वजह से भी इधर को करंट हुई, तो ये डिफ्यूजन की वजह से एक यहाँ करंट फ्लो हो रही है। तो, तो हमने देखो ये देखा कि पी टाइप में होल्स इधर से डिफ्यूज करके इधर जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन इधर जा रहे हैं, तो इनके डिफ्यूज होने की वजह से एक करंट फ्लो होगी, जिसको हम बोलेंगे diffusion current. Current flowing due to diffusion of holes And electrons are called is called diffusion current. तो इस डिफ्यूजन करंट का डायरेक्शन किधर होगा? आप देखोगे P से N की तरफ ना करंट इधर को जा रही होगी ना, यहाँ पे I diffusion लिख देता हूँ, आई डिफ्यूजन। अब जैसे ये करंट फ्लो ना शुरू होगा, यहाँ जंक्शन पे ऐसे पोटेंशियल चार्ज इंड्यूस हो जाएगा। अब चार्ज इंड्यूस होने की वजह से यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा। अब देखिए फिर एक चीज यहाँ पे और हो रही है, जैसे यहाँ पर कहीं पे भी सेमीकंडक्टर में आप देखेंगे तो रूम टेम्परेचर पे नए इलेक्ट्रॉन्स और होल्स क्रिएट होते रहते हैं और साथ में टकरा करके वो वापस से खत्म भी होते रहते हैं ना। तो और एक टाइम पे इक्विलिब्रियम आ जाता है, तो जितने इलेक्ट्रॉन्स आ चुके हैं और होल्स आ चुके हैं नंबर कांस्टेंट हो जाता है। बट ऐसा नहीं है कि नए होल्स क्रिएट नहीं हो रहे हैं और पुराने होल्स डिस्ट्रॉय नहीं हो रहे हैं, तो ये चलता रहता है। अब अगर यही चीज यहाँ पर होगी, नए इलेक्ट्रॉन्स और होल्स क्रिएट हुए तो उनको आपस में कंबाइन होकर के ज्वाइन होने का टाइम नहीं मिलेगा, क्योंकि जैसे ही इलेक्ट्रॉन क्रिएट हुआ ना वो इधर को अट्रैक्ट हो जाएगा। जैसे ही इलेक्ट्रॉन यहाँ पर क्रिएट होगा, एक मिनट, जैसे यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन क्रिएट हुआ वो प्लस की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा और होल जो होगा वो माइनस की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा। इसको हम बोलेंगे ड्रिफ्ट हो गया ना। तो ये ड्रिफ्ट होगा, ड्रिफ्ट होने की वजह से क्या होगा, यहाँ पर एक इधर को करंट फ्लो होगी, आई ड्रिफ्ट ना, एक ड्रिफ्ट करंट आ जाएगी। और डिफ्यूजन की वजह से एक इधर को करंट आ रही थी, आई डिफ्यूजन। तो शुरू में क्या होगा, शुरू में ये पोटेंशियल डिफरेंस बहुत कम है, ये चार्ज इंड्यूस बहुत कम है, तो डिफ्यूजन करंट शुरू में ज्यादा होगी और ड्रिफ्ट वाली करंट बहुत कम होगी। लेकिन जैसे जैसे ये नेट करंट इधर रहेगी तो इधर का चार्ज बढ़ता जाएगा, ये चार्ज बढ़ता जाएगा, जितना ज्यादा ये पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ेगा ये ड्रिफ्ट करंट उतनी बढ़ती जाएगी। और एक टाइम आएगा कि जब दोनों इक्वल हो जाएंगे ना, इक्वल होने पर यहाँ पे इनके बीच का जो चार्ज इंड्यूस हुआ है वो कांस्टेंट हो जाएगा ना, पोटेंशियल डिफरेंस जो यहाँ आया वो कांस्टेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे ये सारे पॉइंट लिख लेते हैं ना। जो ये जो रीजन बन रहा है जहाँ पे बाउंड्री के दोनों तरफ चार्ज इंड्यूस हो गए, इस रीजन को हम बोलते हैं डिप्लीशन रीजन।
तो यहाँ पे ये पॉइंट लिख लेते हैं, due to diffusion of hole and electron a region, a depletion region is created at boundary. अब इस डिप्लीशन रीजन में अगर कोई नया इलेक्ट्रॉन और होल्स बना तो वो ड्रिफ्ट हो जाता है ना, उसको कंबाइन करने का मौका नहीं मिलता। बाकी जगह तो वो बनते हैं और कंबाइन होते रहते हैं, यहाँ पे नहीं मौका मिलता। तो उसके वजह से एक करंट फ्लो होती है ना। अगर होल इधर जा रहा है, इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है, तो ज़ाहिर है ड्रिफ्ट करंट इधर होगी। तो यहाँ पे ये पॉइंट लिख लेते हैं। अब शुरू में जैसे आपने ये इन दोनों को ज्वाइन किया था तो शुरू में केवल डिफ्यूजन करंट थी, ड्रिफ्ट करंट नहीं थी। लेकिन जैसे जैसे डिफ्यूजन करंट की वजह से ये चार्ज बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे यहाँ पर ड्रिफ्ट करंट बढ़ती जाएगी ना। और एक टाइम आएगा कि दोनों ये करंट इक्वल हो जाएँगे, फिर नेट करंट का फ्लो ज़ीरो हो जाएगा ना। और जब इक्विलिब्रियम आ जाएगा उस टाइम पे I diffusion equal to I drift ना। तो जैसे ही हम कोई पी एन को कनेक्ट करते हैं ये इंस्टेंटली हो जाता है ना, ऐसे एक इनके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस आ जाता है और I diffusion equal to I drift हो जाता है।
तो इसका मतलब क्या हुआ, जब भी हम एक पी टाइप और एन टाइप को आपस में कनेक्ट करेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, ये अगर इसकी बाउंड्री थी तो इसके दोनों तरफ़ एक रीजन आ जाएगा बहुत थिन सा, और इस रीजन में अगर ये पी टाइप है और ये एन टाइप है तो पी टाइप में निगेटिव चार्ज आएगा और एन टाइप में पॉजिटिव चार्ज ना। तो ये जो रीजन बना इसको हमने नाम दिया है डिप्लीशन रीजन। डिप्लीशन रीजन के आने की वजह से क्या करंट बंद हो जाएगी डिफ्यूजन वाली? नहीं ना, क्योंकि जैसे इलेक्ट्रॉन रैंडम मूव कर रहे हैं तो टकराते टकराते जिनमें ज़्यादा एनर्जी आ जाएगी वो इस पोटेंशियल डिफरेंस को भी क्रॉस करके निकल जाएँगे ना। यहाँ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा उसको वीबी से दिखाएँगे और इसको हम लोग बैरियर पोटेंशियल बोलते हैं। तो अगर हम पी टाइप से एन टाइप का ऐसे पोटेंशियल को दिखाएँ डिस्टेंस के साथ, तो यहाँ पे अभी मान लो पोटेंशियल ज़ीरो है ये पूरा। फिर जैसे हम इधर से इधर जाएँगे ये पोटेंशियल बढ़ेगा और फिर इधर कांस्टेंट हो जाएगा, आगे कुछ चार्ज नहीं है, इलेक्ट्रिक फ़ील्ड नहीं है। तो ये जो है ये हमारा बैरियर पोटेंशियल है। तो अब देखिए जो भी इलेक्ट्रॉन्स और होल्स में इतनी एनर्जी आ जाती है कि वो बैरियर पोटेंशियल को क्रॉस कर जाएँ, तो उनकी वजह से करंट फ्लो होगी, लेकिन वो कम हो जाएगी, और जो नए इलेक्ट्रॉन्स होल्स क्रिएट होते रहेंगे उनके वजह से ड्रिफ्ट करंट फ्लो होगी। तो एट इक्विलिब्रियम आई डिफ्यूजन बराबर हो जाएगा आई ड्रिफ्ट ना। ऐसा नहीं होगा कि इक्विलिब्रियम पे चार्ज कोई फ्लो ही नहीं हो रहा है, चार्ज इधर से इधर जा रहा है, फ्लो होता रह रहा है ना, लेकिन नेट करंट का फ्लो ज़ीरो है ना। एट इक्विलिब्रियम जो नेट करंट होगी वो ज़ीरो हो जाएगी, और इनका जो जंक्शन है वहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस आ जाएगा, एक रीजन बन जाएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देख रहे हैं पीएन डायोड।
तो देखिए ये पी एन डायोड क्या होगा, कोई भी ऐसे पी टाइप और एन टाइप को अगर हम आपस में ज्वाइन कर देते हैं तो इसी को हम डायोड बोलते हैं। एक पी टाइप और एक एन टाइप सेमीकंडक्टर को ज्वाइन कर देंगे तो इसको डायोड बोलेंगे। डायोड क्यों बोलेंगे वो अभी आगे समझते हैं। सबसे पहले हम इस पी एन डायोड में जब हम पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करते हैं, कोई बैटरी लगा देंगे तो उसको हम बोलते हैं कि हमने बायसिंग कर दी है। तो पहले हम बायसिंग के बारे में समझेंगे और फिर हम डायोड के बारे में समझेंगे। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं बायसिंग क्या होती है। तो application of potential difference across PN diode is called biasing. अब बायसिंग करोगे जब बैटरी यहाँ लगाओगे तो हो सकता है बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल पी से कनेक्ट हुआ या हो सकता है पॉजिटिव टर्मिनल एन से कनेक्ट हुआ, दोनों पॉसिबिलिटी है ना। तो उस बेसिस पे बायसिंग के भी दो नाम है, एक होगा फॉरवर्ड बायसिंग और एक होगा बैकवर्ड बायसिंग या रिवर्स बायसिंग। तो हम पहले देख रहे हैं फॉरवर्ड बायसिंग। फॉरवर्ड बायसिंग में क्या होता है, हमने एक पी टाइप सेमीकंडक्टर लिया, सॉरी पी और एन को मिलाया, पी एन का ये है, और पी वाले को अगर हम बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करें और निगेटिव वाले को एन से कनेक्ट करें ना, पी को पी से, पॉजिटिव को पी से, निगेटिव टर्मिनल को एन से, तो ऐसे पोटेंशियल डिफरेंस को अप्लाई करने को बोलते हैं हमने फॉरवर्ड बायसिंग की है। फॉरवर्ड बायसिंग की वजह से क्या होगा, अगर शुरू में इनके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस का ऐसा ग्राफ था, we versus distance का ग्राफ इधर को जा रहा है ना, तो शुरू में यहाँ पे कुछ ऐसा ग्राफ आया ना, ये हमारा बैरियर पोटेंशियल डिफरेंस है। तो जब हमने ये अप्लाई किया, शुरू में ये लो वोल्टेज था ना, ये हाई वोल्टेज था, तो इसके अप्लाई करने से क्या होगा, इसका वोल्टेज बढ़ेगा, इसका कम होगा, तो ये जो बैरियर का पोटेंशियल डिफरेंस है वो कम हो जाएगा ना, गैप कम हो जाएगा। तो बाद में ये जो गैप होगा ये पहले से कम हो जाएगा। नया जो हमारा यहाँ पे बैरियर पोटेंशियल आएगा ये क्या हो जाएगा, ये वी बी माइनस ये अगर कुछ वी है तो ये वी हो जाएगा, कम हो जाएगा ना, पहले से ये अब कम हो गया है। अब अगर ये कम हो जाएगा तो कौन सा पार्ट इजी हो जाएगा ना, डिफ्यूजन अब इजी हो जाएगा ना, डिफ्यूजन ज्यादा हो जाएगा, ड्रिफ्ट कम हो जाएगा। तो अब क्या होने लग जाएगा, डिफ्यूजन वाला करंट बढ़ जाएगा, आई डिफ्यूजन बढ़ जाएगा और ड्रिफ्ट करंट पोटेंशियल डिफरेंस कम हुआ है तो वो कम होगा, हालाँकि ड्रिफ्ट बहुत ज़्यादा होता नहीं है तो उसमें कम होने के बाद भी बहुत बहुत फर्क नहीं पड़ा, बट डिफ्यूजन बढ़ जाएगा, तो इसके वजह से नेट करंट डिफ्यूजन के डायरेक्शन में नेट करंट फ्लो होगी ना। ना तो जब आपने ऐसे कनेक्ट किया पी टाइप एन टाइप और ऐसे बैटरी लगाई, तो यहाँ पे इस डायरेक्शन में करंट फ्लो होने लग जाएगी ना, और करंट की वैल्यू कितनी होगी, आई डिफ्यूजन के बराबर ना, जितनी करंट यहाँ फ्लो होगी वही आप पूरे सर्किट में मानोगे। ये जो डिफ्यूजन करंट होता है ये मिली एम्पियर रेंज में आता है ना, इसका रेसिस्टेंस बहुत हाई होता है, इसको क्रॉस करने में जो करंट मिलेगी आपको, नॉर्मल अगर आप 10-20 वोल्ट की बैटरी लगा रहे हो तो यहाँ जो करंट मिलेगा ये आई डिफ्यूजन, ये मिली एम्पियर रेंज में रहता है ना। और रीजन क्या है, फॉरवर्ड बाइसिंग में करंट मिलने का, डिफ्यूजन करंट बढ़ जाती है और ड्रिफ्ट करंट कम हो जाती है। फॉरवर्ड बाइसिंग में हम सिंबल ऐसे दिखाते हैं, डायोड को ऐसे दिखाते हैं ना, तो यहाँ पे ऐसे करंट आ रही है, ये पी है, ये एन है, और ऐसे जा रही है। फिर नेक्स्ट है रिवर्स बाइसिंग। रिवर्स बाइसिंग में हम क्या करते हैं, पी टाइप को हम कनेक्ट कर देते हैं निगेटिव टर्मिनल से बैटरी के, ये पी और ये एन ना, इसको निगेटिव से कनेक्ट किया, इसको पॉजिटिव से। हमें पता है जब बैटरी नहीं कनेक्ट की थी तो क्या कंडीशन थी, जब बैटरी नहीं कनेक्टेड थी तो पी टाइप में वोल्टेज लो था और एन साइड में वोल्टेज हाई था। जब आपने इसको निगेटिव से कनेक्ट किया तो ये और लो हो गया, इसको पॉजिटिव से कनेक्ट किया तो ये और हाई हो गया। तो अब जो हमारा ये डिफरेंस होगा ये पहले से और ज़्यादा बढ़ गया। तो अब हमारा यहाँ पे जो डिफरेंस होगा वी बी डैश, ये V B dash V B से ज़्यादा हो जाएगा ना, पिछली बार कम हुआ था।
तो अब यहाँ पे करंट का क्या होगा? अगर ये पोटेंशियल डिफरेंस जंक्शन के क्रॉस का बढ़ जाएगा तो डिफ्यूजन इजी हो जाएगा या डिफिकल्ट हो जाएगा? अगर ज्यादा बैरियर पोटेंशियल हो गया तो डिफ्यूजन डिफिकल्ट हो जाएगा ना, तो डिफ्यूजन करंट जो होगी वो पहले से अब कम हो जाएगी, आई डिफ्यूजन अब कम हो जाएगा और ड्रिफ्ट करंट बढ़ जाएगी। लेकिन ड्रिफ्ट ज़्यादा करंट होती नहीं है तो बढ़ने के बाद भी, भी बहुत हल्का से ही बढ़ पाएगा। तो नेट करंट अब ड्रिफ्ट की वजह से इधर को मिलेगा क्योंकि ड्रिफ्ट करंट बढ़ गई है रिवर्स बायसिंग में। लेकिन ये जो नेट करंट होती है ये माइक्रो एम्पियर रेंज में होती है ना, नए होल्स पेयर जो क्रिएट होते हैं उनकी वजह से जो करंट मिलती है बहुत कम होती है, तो ये माइक्रो एम्पियर रेंज में होगी। डिफ्यूजन बहुत कम हो गई, ड्रिफ्ट बढ़ी ना, लेकिन बढ़ने के बाद में भी वो करंट जो नेट मिलेगी रिवर्स बायसिंग में वो बहुत कम होती है ना। करंट ऐसे जा रही है अभी तो ये करंट बराबर होगी जिसको आप नेग्लेक्ट ही कर सकते हो ना, आप मान सकते हो कि रिवर्स बायसिंग में यहाँ पे करंट जीरो है, इसीलिए हम डायोड का सिंबल ऐसे दिखाते हैं ना, मतलब ये एरो इधर को पॉइंट कर रहा है, मतलब अगर करंट इस डायरेक्शन से आएगी तो चली जाएगी, अपोजिट से आएगी तो यहाँ रुक जाएगी ना। यहाँ एरो के डायरेक्शन में अगर करंट आई तो चली गई, तो अगर पॉजिटिव टर्मिनल इधर है तो करंट ऐसे आ रही है तो क्रॉस हो गई। अगर उल्टा किया आपने, अगर डायोड ऐसे लगा और आपने इसमें बैटरी ऐसे लगाई तो अब इधर से करंट आके यहाँ रुक जाएगी ना, क्रॉस नहीं होने देंगे। एरो के डायरेक्शन में ये जिधर इसका हेड पॉइंट कर रहा है उधर ही करंट जा सकती है। तो यहाँ पे आप बोलोगे कि करंट माइक्रो एम्पियर रेंज में है, मतलब लगभग आप उसको जीरो ही मानोगे ना। तो अब ये जो हमने डायोड के बारे में देखा, इस डायोड के लिए फॉरवर्ड बायसिंग और रिवर्स बायसिंग का अगर हम ग्राफ बनाए तो उसको हम बोलते हैं, आई और वी का ग्राफ बनाए तो उसको बोलते हैं I V characteristic graph, I V characteristic graph. अगर हम मान लीजिए फॉरवर्ड बायसिंग का ग्राफ बनाए तो फॉरवर्ड बायसिंग में देखिए क्या हो रहा होगा, इसमें ही दोनों ग्राफ बना देते हैं ना।
जब हम पॉजिटिव पोटेंशियल की बात करेंगे, इधर हमने पॉजिटिव पोटेंशियल, पॉजिटिव पोटेंशियल मतलब फॉरवर्ड बायसिंग की बात हो रही होगी, निगेटिव पोटेंशियल मतलब रिवर्स बायसिंग की, है? तो जब हम पॉजिटिव में पोटेंशियल बढ़ा रहे हैं मतलब फॉरवर्ड बायसिंग का वोल्टेज बढ़ा, बढ़ा, बढ़ा रहे हैं, तो करंट क्या होती है, शुरू में एकदम स्लोली स्लोली बढ़ती है, फिर अचानक से थोड़ा तेज बढ़ने लग जाती है ना। जब ये वोल्टेज जो होगा, ये जब वोल्टेज पोटेंशियल बैरियर को क्रॉस करने लग जाता है तब ये तेजी से बढ़ता है। तो ये वोल्टेज जिसके बाद वो तेजी से ग्राफ बढ़ता है फॉरवर्ड बायसिंग में ना, ये वाला पार्ट जो है फॉरवर्ड बायसिंग को रिप्रेजेंट कर रहा है, इधर वाला पार्ट जो ग्राफ, जब इधर ग्राफ बनाएँगे तो वो रिवर्स बायसिंग का होगा। तो फॉरवर्ड बायसिंग के टाइम पर जिस वोल्टेज के बाद करंट तेजी से बढ़ता है उस वोल्टेज को हम बोलते हैं कट ऑफ वोल्टेज या नी वोल्टेज ना, वीसी को बोलते हैं कट ऑफ वोल्टेज या फिर नी वोल्टेज। इस वोल्टेज के बाद फॉरवर्ड बायसिंग में करंट तेजी से बढ़ती है। नॉर्मली आपको कुछ एक के लिए ये नी वोल्टेज याद रखना है, जैसे सिलिकॉन के लिए जो नी वोल्टेज होता है वो 0.7 वोल्ट होता है और जर्मेनियम के लिए जो नी वोल्टेज होता है 0.2 वोल्ट होता है। अब अगर आपने रिवर्स बायसिंग कर दी, मतलब निगेटिव में पोटेंशियल बढ़ा रहे हो ना, समझो ना, रिवर्स बायसिंग के टाइम पर इस चीज को हम दिखा रहे हैं ना, पोटेंशियल डिफरेंस निगेटिव कर दिया है, इसको हमने पॉजिटिव बोला है और इसको निगेटिव बोला है ना रिवर्स बायसिंग में। तो निगेटिव में जब पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाएँगे तो करंट क्या होती है, बहुत कम होती है ना, माइक्रो एम्पियर के रेंज में एकदम टेंडिंग टू जीरो। और फिर एक टाइम के बाद क्या होता है, अचानक से करंट बहुत तेजी से बढ़ती है। शुरू में तो करंट एकदम फ्लो ही नहीं हो पाएगी रिवर्स बायसिंग में, बहुत कम है, फिर अचानक से तेजी से बढ़ती है। ये अचानक से तेजी से जब बढ़ती है, ये जिस वोल्टेज पे होता है उसको बोलते हैं VB, breakdown voltage. Breakdown voltage क्या होता है, जैसे आपने रिवर्स बायसिंग कर रखी है पी और एन, तो इसमें क्या हो रहा है, अभी ड्रिफ्ट करंट फ्लो हो रही है जो बहुत कम है ना। अब ये रिवर्स बायसिंग की वजह से लगातार जो यहाँ इधर को इलेक्ट्रिक फील्ड आ रही है वो बढ़ती जा रही है। अब अगर इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ती जाएगी तो यहाँ जो चार्ज कैरियर है उनको जो रैंडम मोशन में एनर्जी मिल रही है वो बढ़ती जा रही है, तो वो बार बार यहाँ पे टकरा रहे होंगे अदर चार्ज पार्टिकल से। अगर एनर्जी इतनी ज्यादा बढ़ जाए कि वो टकरा करके नए बॉन्ड को, जो भी बॉन्ड्स है उनको तोड़ने लग जाए और नए इलेक्ट्रॉन्स और होल्स क्रिएट करने लग जाए, तो अचानक से क्या होगा, यहाँ इलेक्ट्रॉन और होल्स का डेंसिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा ना, ब्रेक डाउन जब अंदर होने लग जाए तो फिर उसके बाद बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स और होल्स क्रिएट हो जाएंगे, फिर यहाँ पे तेजी से कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी। तो यहाँ देखिए ब्रेकडाउन दो टाइप से हो सकता है, एक तो चार्ज पार्टिकल जाके बॉन्ड से टकराएं और बॉन्ड तोड़ दे, नए इलेक्ट्रॉन होल प्लेयर बनाए वो, या फिर इलेक्ट्रिक फील्ड ही इतनी ज्यादा स्ट्रांग हो जाए कि वही बॉन्ड को तोड़ करके नए इलेक्ट्रॉन और होल्स बना दें। तो ऐसे दो टाइप से ब्रेकडाउन होता है। तो किस टाइप से ब्रेकडाउन होता है उस बेसिस पे ब्रेकडाउन के भी दो नाम है, एक को बोलते हैं एवलांच ब्रेकडाउन और एक को बोलते हैं जिनर ब्रेकडाउन। एवलांच ब्रेकडाउन में क्या होता है, चार्ज पार्टिकल एनर्जी गेन कर लेते हैं और टकरा करके नए इलेक्ट्रॉन्स और होल्स बनाते हैं ना, बॉन्ड को तोड़ देते हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, बॉन्ड जो ब्रेक होगा due to collision of charge particle, मतलब इलेक्ट्रॉन्स और holes with bond, mainly electron ही जाके रैंडम मोशन करते हुए टकरा के बॉन्ड को तोड़ेगा। और जिनर में क्या होगा, जो बॉन्ड्स ब्रेक होंगे, जब बॉन्ड ब्रेक होंगे तभी नए इलेक्ट्रॉन्स और होल्स क्रिएट होंगे ना। तो यहाँ पे बॉन्ड कैसे ब्रेक होगा, bond will be broken due to electric field. Electric field इतनी ज्यादा स्ट्रांग हो गई कि उसने इलेक्ट्रॉन को खींच लिया बॉन्ड के। तो ऐसे ब्रेकडाउन को हम लोग जिनर ब्रेकडाउन बोलते हैं। तो जब ब्रेकडाउन हो जाएगा तो क्या वोल्टेज बढ़ पाएगा? आप वोल्टेज कितना भी बढ़ाने को जाओ वोल्टेज उसके क्रॉस नहीं बढ़ेगा, बस करंट बढ़ती जाएगी। तो जहां पे भी आपको वोल्टेज कांस्टेंट चाहिए वहां पे आप इसको यूज कर सकते हो कि एक फिक्स वोल्टेज से ज्यादा नहीं चाहिए। तो ब्रेकडाउन रीजन में अगर हम यूज करें तो वहां पे हमें ऐसा मिल जाएगा।
तो अब ये वाला पार्ट मैं अभी आगे समझाता हूँ ना। तो आईवी कैरेक्टरिस्टिक ग्राफ समझ आ गया, फॉरवर्ड बायसिंग में ऐसे होता है, रिवर्स बायसिंग में ऐसे होता है ना। ये नी वोल्टेज है, इधर ब्रेकडाउन वोल्टेज है। फिर हमने सिंबल ऑफ डायोड देख लिया है, हमने देखा कि डायोड को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसे करके करते हैं ना। ये इसमें पी बताता है, ये एन बताता है ना। ये करंट इसमें ऐसे फ्लो हो सकती है ये बता रहा है, अगर करंट ऐसे आई तो ठीक है, इधर से आई तो नहीं जाने देगा। और अगर ये डायोड ब्रेक डाउन रीजन में आप यूज करते हो तो उसको हम जीनर डायोड बोलते हैं और उसको फिर हम ऐसे दिखाते हैं। ऐसा सिंबल जो होता है इसको बोलते हैं जीनर डायोड। ये क्या होता है अभी हम लोग आगे समझेंगे, बट आप नोट कर लो ना। ना जब ब्रेक डाउन रीजन में डायोड यूज कर रहे होते हैं तो उसको बोलते हैं जीनर डायोड। जीनर डायोड को हम कहाँ यूज करते हैं, जहाँ पे हमें कांस्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस रिक्वायर्ड होता है। जैसे कि एग्जांपल देखते हैं, मान लीजिए ये हमारी कोई बैटरी है, हम यहाँ का वोल्टेज वेरी कर सकते हैं। अब अगर हम इस केस में वोल्टेज बढ़ाएँ, ये ब्रेकडाउन रीजन में ऑपरेट कर रहा है, तो अगर इसका कुछ ब्रेकडाउन वोल्टेज वीबी है तो यहाँ पे इसके क्रॉस जो यहाँ वोल्टेज डिफरेंस होगा वही यहाँ होगा। तो इसके क्रॉस का जो वोल्टेज डिफरेंस होगा, ये मान लीजिए पॉइंट ए है, ये बी है, तो V A minus V B आपको हमेशा वी बी ही मिलेगा।
ना। आप कितना भी ये वोल्टेज बढ़ाओगे, वोल्टेज बढ़ाओगे करंट बढ़ेगी, करंट बढ़ेगी तो ज़्यादा करंट इधर से चली जाएगी। करंट तो इधर से कितनी भी जा सकती है ना रिवर्स बाइसिंग में, ऐसे ब्रेकडाउन में, इधर करंट नहीं जा पाएगी। जब करंट ज़्यादा नहीं जाएगी तो I N to are, ये वोल्टेज भी चेंज नहीं हो पाएगा। तो जहाँ पे भी ऐसे हमें कांस्टेंट वोल्टेज चाहिए होता है उसके क्रॉस ऐसे हम लोग जिनर डायोड लगा देते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग देख रहे हैं यूज ऑफ डायोड। डायोड मतलब एक तरह से ये वॉल्व टाइप हुआ ना, वॉल्व जैसे साइकिल के व्हील में वॉल्व होता है, वॉल्व क्या करता है, एक साइड हवा जाने देगा दूसरे साइड नहीं। तो ऐसे इलेक्ट्रिक करंट के लिए डायोड एक वॉल्व है ना, वो फॉरवर्ड बायसिंग वाले डायरेक्शन में करंट जाने देगा और रिवर्स बायसिंग वाले डायरेक्शन में करंट नहीं जाने देगा। तो इस बेसिस पे डायोड का यूज होता है, यूज ऑफ डायोड। तो एक तो इसका यूज होता है एज अ रेक्टिफायर। रेक्टिफायर में भी दो तरह से यूज करते हैं, as a half wave rectifier. क्या मतलब हुआ, जैसे मान लो हमने एक एसी सोर्स लिया और एक यहाँ पे फॉरवर्ड बायसिंग में ऐसे डायो-, एक डायोड लगा दिया, एक रेसिस्टर लगा दिया, और इसके क्रॉस का अगर हम वोल्टेज डिफरेंस मेजर करें उसको हम बोलें वो आउटपुट वोल्टेज है, और यहाँ पे जो है इनपुट वोल्टेज है। तो इनपुट वोल्टेज जो हो रहा होगा वो क्या हो रहा होगा, एसी सोर्स है तो उसका इनपुट वोल्टेज जो होगा वो लगातार ऐसे कुछ चेंज हो रहा होगा। अब देखिए जब इधर प्लस होगा इधर माइनस, जब फॉरवर्ड बायसिंग होगी तो करंट जाएगा, तो ये हाई होगा ये लो होगा, तो आउटपुट वोल्टेज हमें मिलेगा उस टाइम पर। तो ये वाला पार्ट हमें मिला। मान लीजिए ये वाला पार्ट जब ये प्लस है ये माइनस है उस टाइम रिप्रेजेंट कर रहा है, और ये वाला पार्ट जब ये माइनस प्लस है उस टाइम रिप्रेजेंट कर रहा है। तो जब ये इधर माइनस होगा इधर प्लस, तो ये रिवर्स बायस्ड हो जाएगा ना, रिवर्स बायस में करंट ही नहीं जाएगी तो ये वाला पार्ट कट जाएगा, यहाँ पे कोई करंट नहीं आएगी। फिर अगले जैसे फिर से फॉरवर्ड बायस होगा, फिर से करंट फ्लो होगी, फिर से कट जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक तरह से हमने जो एसी था उसको डीसी बना दिया, एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रही है अब। लेकिन क्या हुआ, आधी वेव कट गई ना, तो इसलिए रेक्टिफाई हो गया, half wave rectifier, half wave को इसने रेक्टिफाई किया, हाफ वेव को ही जाने दिया, हाफ वेव को रोक दिया ना, तो इसलिए इसको बोलेंगे हाफ वेव रेक्टिफायर। अगर हमें इसको as a full wave rectifier use करना है तो वो भी कर सकते हैं, फुल वेव रेक्टिफायर। इसको as a full wave rectifier कैसे यूज कर सकते हैं, सपोज़ हमने एक एसी सोर्स लिया और एक ट्रांसफार्मर के थ्रू इसको कनेक्ट किया हुआ है। यहाँ पे हमने एक डायोड लगा दिया, डायोड वन। यहाँ पर एक रेसिस्टर है और यहाँ पे एक डायोड लगा दिया, डायोड टू। अब मान लीजिए यहाँ की वोल्टेज वेरी कर रही है, वो इनपुट वोल्टेज है, और इसके क्रॉस जो वोल्टेज होगा वो मान लीजिए ए और बी, इसके क्रॉस जो वोल्टेज होगा उसको हम मेजर करेंगे, वो आउटपुट वोल्टेज होगा। तो इनपुट वोल्टेज जो है वो कुछ ऐसे वेरी कर रहा है, एसी है तो ऐसे वेरी कर रहा है। अब देखिए जब मान लीजिए ये प्लस है ये माइनस है, इसको कुछ नाम दे देते हैं पी क्यू आर ना। जब ये प्लस है मतलब ये वाला जो साइड होगा हाई वोल्टेज है, ये कुछ लो वोल्टेज है ना। कोई भी एक टाइम मान लीजिए कि ये हाई वोल्टेज है ये लो वोल्टेज है, तो उस टाइम पे क्या हो रहा होगा, V P greater than V Q हो रहा होगा, वो ग्रेटर देन we are हो रहा होगा। तो जब V P greater than V Q होगा तो उस टाइम पे ये फॉरवर्ड बाइस्ड होगा, ये रिवर्स बाइस्ड होगा ना, we are कम है वी क्यू ज़्यादा है, तो इधर से करंट नहीं जाएगी, इधर से करंट जाएगी। तो ए टू बी करंट जा रही होगी ना, करंट कैसे जा रही होगी, ए से बी में ना। इस टाइम पे डी वन के वजह से डी वन फॉरवर्ड बाइस्ड है और डी टू रिवर्स बाइस्ड है, तो इसकी वजह से करंट जाएगी, इसकी वजह से नहीं जाएगी। तो हम इसके क्रॉस का करंट मेजर कर लेंगे। अब सपोज ये ये वाला पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, जब इस वाले पार्ट पे आओगे तो उल्टा हो गया ना, अब प्लस इधर आ गया माइनस इधर, मतलब इधर हाई वोल्टेज इधर लो वोल्टेज, तो उस टाइम पे वीपी कम हो गया, वीक्यू उससे ज़्यादा और वीआर उससे ज़्यादा। तो अभी क्या होगा, जब वीपी कम है वीक्यू ज़्यादा है, तो उस टाइम पे ये रिवर्स वोल्ट बायस्ड हो जाएगा, तो उस टाइम पे डी वन जो होगा वो रिवर्स बायस्ड हो जाएगा और डी टू जो होगा, अब वी आर ज़्यादा है ना, तो ये पी वाला हाई वोल्टेज है, ये वाला लो वोल्टेज है, तो ये फॉरवर्ड बायस्ड हो गया। तो अब करंट ऐसे जाएगी ना, अब ऐसे जाएगी तो फिर से ए टू बी करंट कब कैसे गई, ए टू बी फिर से करंट ऐसे गई, तो ए टू बी करंट का डायरेक्शन तो हमेशा सेम ही आ रहा है ना, तो इसके क्रॉस जो वोल्टेज अब आप मेजर करोगे, तो अगर आप इसको हाई लेते हो, इसको लो लेते हो और आउटपुट में दिखाते हो, तो हर बार आपको क्या होगा, ऐसी ही करंट वोल्टेज मिलेगी ना। जब ये वाला पार्ट होगा तो डी वन की वजह से आएगा और जब ये वाला पार्ट होगा तो डी टू की वजह से आएगा। तो इस तरह से इसने फुल वेव को क्या किया है, डीसी बना दिया। तो इसको बोलते हैं फुल वेव रेक्टिफायर।
अब इस पे हम लोग कुछ बेसिक प्रॉब्लम कर लेते हैं, डायोड पे बेस्ड, पीएन जंक्शन और डायोड पे बेस्ड। फिर इसके बाद थोड़ा सा और रह जाता है ट्रांजिस्टर के बारे में, तो ट्रांजिस्टर वाला मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगा। अब पहले डायोड और पीएन जंक्शन पे कुछ प्रॉब्लम कर लेते हैं। तो जैसे एक पहले हमने डोपिंग पे ये प्रॉब्लम लिया हुआ है। सपोज हमने प्योर सिलिकॉन में नंबर ऑफ होल्स और इलेक्ट्रॉन्स की कंसंट्रेशन सेम रही होगी और वो ये दी है ना, प्योर मतलब एक्सट्रिंसिक का ये हमें दिया है, मतलब ये एन आई दिया है ना, एन आई मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और होल्स इक्वल होते हैं तो उसको एन आई लिखते हैं, और वो बराबर होगा one point five into ten के पावर सिक्सटीन ना पर मीटर क्यूब पर यूनिट वॉल्यूम। फिर अब इसमें हमने इंडियम मिला दिया, इंडियम मिलाने से होल्स का कंसंट्रेशन बढ़ गया ना, देखिए होल्स बढ़ गए हैं, तो नए इलेक्ट्रॉन्स का कंसंट्रेशन क्या होगा, तो हमें पता है कि नए जो भी होल्स का कंसंट्रेशन होगा और नए इलेक्ट्रॉन्स का होगा वो बराबर होगा जो इनिशियली इलेक्ट्रॉन और होल थे उनके प्रोडक्ट के। तो अब यहाँ पर ये हमें दिया हुआ है four point five into ten के पावर ट्वेंटी टू एन ई का बताना है, और ये दिया one point five into ten के पावर सिक्सटीन। तो अब इसको सॉल्व करेंगे तो नए इलेक्ट्रॉन्स का कंसंट्रेशन आ जाएगा कुछ फाइव इंटू टेन के power nine पर मीटर क्यूब। नेक्स्ट प्रॉब्लम हम लोग कर रहे हैं जिसमें सपोज हमें कोई सेमीकंडक्टर है जिसमें इलेक्ट्रॉन्स का कंसंट्रेशन दिया है, होल्स का कंसंट्रेशन दिया है, होल्स का ज़्यादा है और इलेक्ट्रॉन्स का कम है, मतलब ये पी टाइप कोई सेमीकंडक्टर है। और इलेक्ट्रॉन्स की मोबिलिटी दी है, होल्स की मोबिलिटी दी है। देख रहे हैं इलेक्ट्रॉन की मोबिलिटी ज़्यादा है, होल्स की कम है ना, क्योंकि होल्स क्या है, बॉन्डिंग में जो होल बने हुए उसके वजह से ना, तो बॉन्डिंग में जो वैकेंसी है वो मूव करना डिफिकल्ट है, फ्री इलेक्ट्रॉन का मूव करना इजी है। बॉन्डिंग में कब जब कोई दूसरा इलेक्ट्रॉन आके टकराएगा वहाँ पे बॉन्ड बनेगा तो कहीं और वैकेंसी क्रिएट होगी, तो ये वाला पार्ट स्लो होता है ना। तो अब हमें इस पूरे सेमीकंडक्टर की कंडक्टिविटी निकालनी है। तो हमें पता है कंडक्टिविटी इक्वल टू क्या होता है, म्यू एन ई म्यू ना, ये हमने फॉर्मूला देखा था एन ई म्यू। और ये अगर एक ही टाइप के चार्ज कैरियर है, अगर दो टाइप के हैं तो दोनों का मिला करके क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन का प्लस होल्स का। तो आपको ये सब एसआई यूनिट में वैल्यू दी है, इलेक्ट्रॉन का कंसंट्रेशन दिया हुआ है आपको zero point four five into ten के पावर ट्वेल्व, ई को कॉमन कर लेंगे ना, लास्ट में कर लेंगे। म्यू ई दिया है zero point one three five plus एन एच दिया है फाइव इंटू टेन के पावर ट्वेंटी, म्यू एच दिया है zero point zero four eight ना, और ई को कॉमन किया और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे one point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन ना, ये पूरा सॉल्व करेंगे तो पूरे कंडक्टर की मोबिलिटी आ जाएगी। तो ये आप सॉल्व कर लेना, ये कुछ थ्री पॉइंट एट फोर आ रहा है ना एसआई यूनिट में। कंडक्टिविटी की यूनिट क्या होगी? कंडक्टिविटी हमें पता है क्या होता है, J equal to sigma E, तो वहाँ से आप निकाल सकते हो ना, मैं, मैं बता नहीं रहा हूँ, ये सब किया हुआ है। अब नेक्स्ट प्रॉब्लम हम लोग कर रहे हैं, इसमें देखिए आपको क्या दिया हुआ है, ये एक सर्किट डायग्राम है जिसमें ये देख रहे हैं पॉजिटिव टर्मिनल से डी वन जो है फॉरवर्ड बाइस्ड है और ये निगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है, इसका एन वाला पॉजिटिव से और पी वाला एन से, तो मतलब ये रिवर्स बाइस्ड है। इसके फॉरवर्ड बाइसिंग के टाइम पे इसकी रेसिस्टेंस दिया हुआ है, इसका ये कितना रेसिस्टेंस ऑफर करेगा 50 ओम, और ये रिवर्स बाइसिंग के टाइम पे जब करंट आएगी तो इनफाइनाइट रेसिस्टेंस लगाएगा, ये दे दिया है। तो हमें टोटल इसमें करंट कितनी बतानी है, कितनी जा रही होगी। तो आप यहाँ पे क्या सोचोगे, ये रिवर्स बाइसिंग में इनफाइनाइट रेसिस्टेंस है तो इससे तो कोई करंट जाएगी नहीं, तो जो भी करंट निकलेगी सब ऐसे जा रही होगी ना। इसका 50 ओम, ये 50 ओम देगा, ये 150 और ये इसमें 100, तो टोटल रेसिस्टेंस सर्किट का कितना हो जाएगा 50 प्लस 150, सब सीरीज में आएँगे ना क्योंकि करंट सब में ऐसे जा रही है, एक ही करंट सब में जा रही है, तो ये सब सीरीज में है। तो टोटल सर्किट का अगर आप रेसिस्टेंस निकालोगे तो आ जाएगा 300 ओम, और 6 वोल्ट बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस है, तो टोटल करंट कितनी फ्लो हो रही होगी, 0.02 एम्पियर यहाँ पे करंट फ्लो हो पा रही होगी। नेक्स्ट प्रॉब्लम अब हम लोग कर रहे हैं जिसमें एक पीएन जंक्शन डायोड मैक्सिमम उससे कितनी करंट पास हो सकती है ये दे दिया गया है 10 milli ampere under forward biasing, और उससे पोटेंशियल ड्रॉप कितना आ रहा है 0.5 वोल्ट का, और ये पोटेंशियल ड्रॉप है ये बोल दिया गया कि इंडिपेंडेंट ऑफ करंट है ना। फॉरवर्ड बायसिंग में ये करंट कितनी भी जाए उसमें बोला गया यही उसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप है। अब जो बोल दिया गया हम लोग वही ले लेंगे ना, और हमें बताना है what is the maximum voltage of the battery used in forward biasing जब उसमें 200 ओम का एक रेसिस्टेंस उसके साथ सीरीज में लगाया गया है, तो मैक्सिमम हम कितनी वोल्टेज डिफरेंस की बैटरी वहाँ पे लगा सकते हैं ना। मतलब हमारे पास एक पीएन जंक्शन वाला डायोड है और उसके साथ सीरीज में एक हमने रेसिस्टर लगा दिया है 200 ओम का।
तो हमें बोला गया कि यहाँ पे V की वैल्यू हम मैक्सिमम कितनी ले सकते हैं। V maximum अगर हम लेंगे तो हम कर, यहाँ सर्किट में मैक्सिमम करंट फ्लो कराएँगे। मैक्सिमम करंट सर्किट में कितनी फ्लो हो सकती है? 10 मिली एम्पियर। मतलब सर्किट में हमने मान लिया कि 10 मिली एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है। तो इसके क्रॉस वोल्टेज ड्रॉप कितना हो जाएगा? यहाँ पे तो हमें पता है डायोड के क्रॉस कितना होना है, कुछ V1 और यहाँ पे V2। V1 की वैल्यू गिवन है ना कि कुछ भी करंट जा रही होगी तो उसके क्रॉस का ड्रॉप 0.5 वोल्ट ही होगा। V2 हम निकाल सकते हैं I into are करके। करंट हम अगर यहाँ वोल्टेज मैक्सिमम चाहिए तो उसके लिए करंट मैक्सिमम होगी तभी V2 maximum होगा। तो I into are, current कितनी यहाँ से मैक्सिमम आ सकती है? 10 मिली एम्पियर ना, तो 10 इंटू टेन के और minus three I into R, तो 2 वोल्ट। तो टोटल बैटरी का मैक्सिमम वोल्टेज कितना हो सकता है? Two point five point five, two point five volt का यहाँ पे हम मैक्सिमम जो बैटरी यूज कर सकते हैं फॉरवर्ड बायसिंग में। तो अभी देखिए हमने कुछ डायोड से रिलेटेड तक कर लिया है, अब थोड़ा सा पार्ट इसमें और बचा हुआ है ट्रांजिस्टर से रिलेटेड, हालाँकि वो ज़्यादा पूछा नहीं जाता है, अब वो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगा। फिर इसके बाद एक छोटा सा टॉपिक और बचेगा कम्युनिकेशन सिस्टम। तो मोस्ट ऑफ द मेंस का पार्ट हो गया है ना, तो अब मैं वो कल ट्रांजिस्टर कवर कर दूँगा, फिर कम्युनिकेशन सिस्टम एक छोटा सा टॉपिक और रहेगा।